नमस्कार आप देख रहे हैं 12 राशुक राशीफल मैं हूँ आपकी साथ खुशी आपकी शुप जिन तर जो दिन चरिया और होने वाले और शुप और शुप संकेतों से आपको रूबरू कराएगी आज का दिन बेहत खास है इसी पर मैं आपको बताऊंगी कैसे आपके सितार चमका सकते हैं या पूरी जानकारी आज में आपको दूंगी तो पहली बात शुरू करते हैं पहली राशिस यानि मेश राशिस मेश आज का दिन आपके लिए खुशिया बरा रहने वाला है और आपको एक के बाद एक खुश कप्टी सुनने मिलने वाली है बिजनस कर रहे लोगों के लिए यह काम और यह लाब कदीगल आएगा जिससे आपकी धन संबने समस्या आसानी से हल हो सकेगे और आपको परिवात में रह रहे लोगों की जरुवत का पूरा ज्यान रखना होगा और किसी से भी हुए विवात को भी आपको रहते समय पूरा करना होगा अस आफ मता ही इसकी भावना आपको बल मिलेगा पुरिशाव आज का दिन आपके लिए जल्दबाजी में किसी भी काम को करने से बचने के लिए होगा आपको किये गए जोखिम बरे काम आपको हाट डालने के लिए बचने होगा और घर में वह बाहर आपसे कुई भी गलत ना हो इससे आपको स्विकार करें आज किसी अतितिका आगबन का महौल में आप खुशने उमार रहे सकते हैं जिससे आपका परिवार के सदस्या व् व्यक्ति से और मित्र से लंबे समय के बाद मुलाकात भी हो सकती हैं आज कारी शित्रे में आप यदि किसी व्यक्ति से अतियदिक भरोसा कर रहे हैं तो वहां उस भरोसे को तोड़ सकता है और आपके परिवार में यदि किसी सदेस्व के बीच कुछ कहां सरी हो चल रही है तो आप उसे बाहर न जाने दे और नहीं तो उससे कुछ लोगों में आप उसका फायदा भी उटा सकते हैं और आपको कुछ महत्वपुर्ण चर्चाय में सम्मलित होने का मौका भी मिलेगा जहां आप लोगों के सामने अपनी बात अविश्य रखेंगे संतान से आप किसी भी गलत वस्तु की फर्माईशे ना करें कर्ट आज का दिन आपके आई में व्रिद्धी लेकर आएगा और सुक्स विदा में बढ़ाने में आप प्रसंद भी रह सकते हैं आप सबके हीत में बात करेंगे और आपके बैस वाज़ियों में ना पड़े और वह अंकारी बाते भी ना करें आप अपने धर्म कर्म की कारियों में अपनाएंगे और रक्त संबंदी रिष्टों में भी आपको सहयोग बना रहेगा भाई वंदूत वर की भी भावन आपके अंदर जागरूत हो सकते हैं और अपनी जम्मेदालियों को आप बखो भी निभाएंगे वरिष्ट सदिस्य यदि आपको कोई बात न समझाए तो आप उसे अच्छे से सुनना वह समझना होगा बड़े कोई बात मानना ही अच्छा हो सकता है आपके लिए कन्या आज का दिन आपके लिए धन दानिया एवब रिद्धि लेकर आएगा आपको परिवार में किसी हर शवव मंगलिक कारियो करम में भी सहुने से सदसे व्यस्त रह सकते हैं आप अपनी केमती वस्तों को संभाल कर रखे क्योंकि उनके को ने वचोरी होने का भय आपको सदा सकता है और नए वहाँ की खरिदी के लिए आप सोच रहे तो ये समय आपके लिए बेहत अच्छा हो सकता है तूला आज का दिन आपके लिए मत्वपर ने रहने वाला है आपकी रचनात्मक कारियों में प्रतीव रूची भी जागरत हो सकती है आपको कोई बड़ा लक्षय भी पूरा हो सकता है संतान पक्षक की और से आपको कोई खुशकबरी सुनने को मिल सकती है और नौपरी पेशा कर रहे लोगों के लिए आज का दिन बेहत खास है आज का दिन आपके लिए निश्चेत रूप से भलदाई रहने वाला है जल्दबाजी में आपको कोई भी काम करने से बचें, खर्श करने से बचें आपको किसी कुराने रिवेश में आपको अच्छा लाब मिल सकता है जिससे आपका मनन प्रसंदर रह सकता है और आपके भाई बहनों से चल रही अनपन्द भी दूर होगी व्यक्साय में कामों को आप पूरा ध्यान दे, नहीं तो आप आपसे कोई भी चुखो सकती है और आपके दिखावे के चक्कर में आप अतिदिक धन नहीं लगाना चाहिए आज का दिन गुरु अस्त जीवन में मधूरता लेका आएगा आपके जीवन साथी अपने मन की प्रबात आपसे कहने में संजकोच नहीं करेंगे अध्यान वर अध्यात्मिक के प्रती आपकी सक्रियता बढ़ेगी किसी भी समझोते पर कारेशेत्र में या हस्ताक्षर बहुत ही देखपाल से करें नहीं तो आप किसी भी गलत कांजात में दस्तकाज कर सकते हैं आपको नए विश्यों में तेजी आएगी यदि आप किसी भी किसी से भी धन लेते हैं तो उसे उधार ना दे मकर आज कर इन आपके लिए उर्जावन वाला रहने वाला है कोई खारो बारी को लेकरियादी कोई समस्य चल रही है तो वहाँ उसे दूर होगी और किसी सरकारी समस्ता से जूड़कर आप अच्छा काम कर सकते हैं आपके अपनी भावनाओं पर अमकुश बनाया रखना होगा नहीं तो समस्या हो सकती है आपको कारी शेत्र में योगता अनुसार काम करने की या मिलने की प्रसंदा तक आठीकाना नहीं हो रहेगा और किसी सरकारी काम को लेकर यदि आप थोड़े बिनिश्चित है तो वहाँ आपके लिए अच्छा है आज का दिन आपके लिए धन संबंदित पामलों में अच्छा रहने वाला है आपको कोई पुराना लक्षय पूरा हो सकता है जिससे आपका दिन भी अच्छा गुज़रेगा आप लंबे समय से सेखे हुई योजनाओ को समय रहते हुए पूरा करें नहीं तो समय में काफी देर हो सकती है भागय को दुरुष्टिकों से आप काफी कारियों पूरे कर रहे हैं जिनको लेकर आप परिशान भी रह रहे हैं आपका कुल मित्रा आपसे लंबे समय के बाद हुलागार करने आ सकता है मीन आज का दिन आपके लिए मताकुल रहने वाला है आप परिवार में अपने भाई अथवा किसी भी सदे से किसे बेवज़ाई बैसबाजी हो तो आप उसमें साउधा ने परते और फास्ताय में यदि कोई समस्या आपको घेर रही है तो उसमें भी लापरवाई बिलकुल ना करें और पूरा ध्यान दे आप जिम्मेदारी से काम ले अगली प्रोग्राम में आपको बताएंगी कौन सी दाल खाने से किस दिन खाने से आप अपनी किस मत चमका सकते से बीच हमें दीजी जावत कल फिर में लेंगे से समय से जगत अब तक के लिए देखते रही हमने सी दट्वट की कास पिशकश बारा राशियो का राशिव पर आशिव पर मिशकार